हेलो दोस्तों, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है धवल और मेरे dairy farm का नाम है krishna dairyfarm. तो दोस्तों आज मैं आया हूँ जो हमने यहाँ गौचर जगह रखी हुई है वहाँ पे। तो आप देख सकते हैं हमारे पीछे हर रोज़ की तरह जो हेफर्स है वो चरने के लिए आए हैं। आज थोड़ी धूप निकली है, वरना यहाँ बहुत ही बारिश हो रही थी, कई दिनों से बहुत ही तेज़ बारिश हो रही थी। तो दोस्तों आप पीछे देख सकते हैं ये गौचर जगह है पूरी की पूरी। और ये आप हमारे जो हिफर्स है, पाडिया है, बछड़िया है, वो लेके आए हैं। जो हमें यहाँ दूध नहीं देते वो ही लेके आते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ चार बजे दूध निकलने का टाइम होता है और यहाँ हम शाम के छः बजे तक इसको यहाँ चराते हैं। और ये जो हमारे हिफर्स है वो बारिश के कारण इसका जो वाड़ा है <clears throat> वहाँ पूरा पानी भर जाता है। तो यहाँ पे इसके खूर है वो सही हो जाते हैं। वहाँ बैठे बैठे इसके जो खूर है उसमें जो मिट्टी है वो फंस जाती है। मगर यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ बाजू में नदी है, वहाँ ये जो हमारी भैंसें हैं वो शाम को तालाब में खाना खाने के बाद, चरने के बाद वहाँ नहाने के लिए जाती है, वहाँ बैठती है। और यहाँ वो जितना खाना चाहे उतना वो खा सकती है। और ये जो चारा है वो एकदम न्यूट्रिशन से भरपूर है, इसमें सभी तरह के पोषक तत्व होते हैं। और इसका जो पानी खेत में से निकलता है वो बिना पेस्टिसाइड के होता है। वो अगर ये पीते हैं तो उसको पालर पानी बोलते हैं, पालर पानी। तो ये पीते हैं तो इसकी इसकी तंदुरुस्ती बढ़ जाती है और ये जल्दी से जल्दी हीट में आ जाते हैं। तो अभी तो इसकी तंदुरुस्ती सभी अब छोटे बच्चे हैं, इसकी इतनी अच्छी नहीं है। यहाँ एक दो महीने चरने आएंगे तो मैं आपको बताऊंगा। तो ये जो गौचर जगह है यहाँ पुराना जो आप कह सकते हैं झींझवा घास है ना, ज़्यादातर वही है। तो झींझवा घास है, सभी तरह के यहाँ घास है, मगर ज़्यादा इसमें झींझवा घास है। आप देख सकते हैं यहाँ ये नीम के पत्ते होते हैं, खाते हैं, दूसरे पौधे हैं वो भी यहाँ होते हैं सभी तरह के। तो ये खाते हैं तो इसकी जो हेल्थ है वो एकदम बढ़ जाती है, इसकी तंदुरुस्ती है वो बढ़ जाती है।
तो अभी हमारे यहाँ जो ये चराने वाला था तो नहीं है, तो अभी मैं आ रहा हूँ यहाँ चराने के लिए। तो दोस्तों ऐसे ऐसे वातावरण में रह के मेरी भी तंदुरुस्ती बढ़ जाएगी ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि आप बादल देख सकते हैं, यहाँ नदी का पानी है पीने के लिए, और ये जो घास है इसकी जो खुशबू है वो भी बहुत ही अच्छी है, एकदम मीठी। तो हम मैंने पहले कभी ऐसा एक्सपीरियंस किया नहीं है, मगर यहाँ मैं आता हूँ तो एकदम मज़ा आता है। आपका जो माइंड है वो भी फ्रेश हो जाता है इसको सिर्फ चरते हुए देख के। देख सकते हैं हमारा जो ये बहुत ही खूबसूरत लीलड़ा बुल अर्जुन, इसके अभी रिजल्ट आएंगे थोड़े टाइम में, मैं आपको बताऊंगा। दो तीन महीने के बाद आने वाले, दिवाली के बाद आने वाले हैं। तो अभी हमारे यहाँ ये हमारा पीछे आप धमा बुल देख सकते हैं, इसका रिजल्ट आया है। वो हमारे पापा के दोस्त है बाला भाई, वहाँ आया है, उसके यहाँ पहली पार्टी आई हुई है, बहुत ही खूबसूरत है, हेल्थ में भी बढ़िया है। तो पहला रिजल्ट इसकी शुरुआत हुई है तो ये पार्टी की हुई है, जो हमारा बाला भाई है वहाँ आई है। तो अब हमारा धमा बुल भी आप देख सकते हैं, इसकी हाइट लेंथ और इसकी तंदुरुस्ती बहुत ही खूबसूरत। इसका जब टाइम आता है तब इसमें dairy farm में काम बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि साफ़ सफाई ज़्यादा करनी पड़ती है, क्योंकि हमने इसको मज़ा आए, जो हमारे एनिमल है इसको मज़ा आए, इसके लिए हमने कच्चा रखा हुआ है, पक्का नहीं किया है। तो उसके कारण वहाँ साफ़ सफाई ज़्यादा करनी पड़ती है, जो खड्डे हो जाते हैं वो बूरने पड़ते हैं, और पानी भी भर जाता है, सूखता नहीं है। तो क्या करें अब, हम जो गाय रखी है उसको हम पक्के में बिठाना नहीं चाहते, क्योंकि जो पशु है वो कच्चे के लिए ही बने हैं, उसमें इसको बैठना ज़्यादा पसंद रहता है। किसी भी आप मालधारी या जो पुराने समय से भैंसे या गाय रखते हुए उसका पूछ सकते हैं। तो ज़्यादातर जो एनिमल है वो कच्चे में बैठना ही पसंद करते हैं, मगर ये बारिश का टाइम आता है तो काम थोड़ा बढ़ जाता है। तो दोस्तों मैं आपका इतना प्यार मिल रहा है कि हमारे जो सब्सक्राइबर है, जिनके पास मेरा फ़ोन नंबर है, वो फ़ोन करते हैं मुझे। जैसे कि उदय भाई अमरेली से, धंधुसर से एक भाई का फ़ोन आया था कि आपका हर एक वीडियो मैं देखता हूँ और आप क्यों अभी एक महीने से वीडियो नहीं बना रहे हैं। तो ज़्यादातर एक ही दिक्कत रहती है dairy farm में, हमारे यहाँ जो काम करने वाले चले जाते हैं, इसकी देखभाल करने वाले, तो वो जो काम है वो हमें करना पड़ता है। तो उसके कारण मैं वीडियो नहीं बना पाता, क्योंकि जब हम काम करते हैं तो एकदम से थक जाते हैं और आपका जो दिमाग है वो बंद हो जाता है कि क्या वीडियो में बोले, किसके बारे में बात करें। और हमारा दूध है वो राजकोट जाता है, मैंने पहले भी आपको बताया है। तो वहाँ भी जो हमारे कस्टमर होते हैं उसको भी हमारा दूध जब यहाँ आदमी नहीं होते तो लेट पहुँचता है। तो पूरे दिन का शेड्यूल सिर्फ काम करना और सोना, ऐसा ही मैं कह सकता हूँ आपको होता है। तो बीच में टाइम नहीं रहता, तो इसके कारण वीडियो नहीं बना पाता। अभी जो मैं यहाँ आया हूँ तो अभी मुझे कुछ काम नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इस इसको ये चल रहे हैं उसको देखना ही है, बराबर। तो आप ये पीछे पीने का साफ पानी देख सकते हैं। यहाँ से ये जो खेतों का पानी आ रहा है एकदम क्रिस्टल क्लियर आप मैं आपको कह सकता हूँ। आपको देखिए पत्थर भी दिख रहे होंगे, ये सब पानी है। ये बड़ी नदी ये पीछे है उसमें जा रहा है, ये सभी है वो खेतों का पानी है। और आप ये देखिए सभी जगहों पर ऐसे हरा चारा और जो ये मिट्टी की खुशबू है वो भी बेहतरीन आ रही है दोस्तों। तो दोस्तों हर रोज़ मैं यहाँ ये जो हमारी गौचर जगह है वहाँ आकर मैं वीडियो बनाऊंगा और हमारे dairy farm की भी मैं आपको धीरे धीरे अपडेट देने वाला हूँ कि कौन सी भैंस अभी ब्याने वाली है। अभी दो भैंसें ब्याने वाली है, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। और ये जो हमारी हीफर्स है इनमें से नौ हीफर्स है वो गाभिन हो गए हैं, उसमें से पांच भैंसे है और चार बछड़ियाँ है। और दोनों अच्छे बुल से ही हमने नेचुरल सर्विस करवाई है, एआई करवाई नहीं है। हमारा लीलड़ा बुल से, जो हमारा लीलड़ा बुल है उससे हमारी जो बछड़िया वो गाभिन हुई है और धमा जो हमारा बुल है उससे ये हमारी जो पाडिया है उसको गाभिन करवाया हुआ है। तो हमारा काम सिर्फ और सिर्फ दूध निकालना ही नहीं है, साथ में हम थोड़ा थोड़ा ब्रीडिंग का काम भी कर रहे हैं।